हमने दुकान था गर साथ सब भूच गिया नर धनबात के जरिया विधान सभा में हजारों परिवार वर्सों से मौत के मुहाने पर बैठे जिला प्रशासन, BCCL और JIDA के अधिकारियों की रह तक रहे हैं ताकि वो आएं और इस मौत के मुहाने से हजारों परिवार को निकाल कर किसी सुरक्षित स्थान पर विस्थापित कर नई जिन्दगी दे हम बात कर रहे हैं जरिया के लिलोरी पत्राइस्थित बालू गद्दा की जहां हजारों परिवार कई सालों से भूधसान वाले छेतर में रहने को मजबूर हैं इस शेतर में कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनका आशियाना जमी दोज हो चुका है बाउजोदिस के आज तक उनका विस्थापन नहीं किया गया नतीजा ये है कि वो आज भी इसी भूधसान वाले छेतर में रहकर विस्थापन का इंतजार कर रहे हैं कई साल पहले ही बी सिसील द्वारा इस शेतर को पूरी तरह से अगनी प्रभावित और भूधसान शेतर घोशित कर दिया गया लेकिन यहां रह रहे हैं लोगों को विस्थापित नहीं किया गया ये लोग जिन्दगी की तलास में हर दिन मौत से जंग लड़ रहे हैं कब इनकी हार हो जाए और कब अधिकारियों की रह तकती ये आखे बंद हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता बहरहाल सवाल यही है कि अगर कोई बड़ा हाथसा होता है तो इसका जिम्मेवार कौन होगा तो अभी कहा रहे है आप बेटा के घर में रहे है बेटा के घर में रहे है यह बुदसान चेतर है यहां पर आप कैसे रहे है आपका घर का बगल में भी गोब बना हुआ है तो आप लोगों ने दिया घर हम लोग अभी नामों के ठका ना करना है अच्छा मतलब बीसीचल आप लोगों ने देता है क्वार्टर बना ले आप के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहे लगता.in के साथ